जुलाई में आपके साथ कुछ कमाल की चीज़े होने वाली हैं जुलाई में आपके साथ कुछ कमाल का परिवर्तन होने वाला है और साथ जुलाई वो महीना मेरे मिथुन राशी के जातक जातिकाओं का उस प्रकार बितीत होने वाला है जो आपके जीवन के अंतरगत जो अभ अगलग लोग होते हैं सब के शाथ एक जैसी घटनाए घटित नहीं होती हैं आखिर उसका रीजन क्या होता है क्यों ऐसा होता है कि सभी के शाथ एक जैसी घटनाए घटित नहीं होती है तो इसी विषय पर मैं चाहता हूं की पूरी तरीके से आपको अच्छी जानकारी दी जाए, आपकी responsibility है कि आप कारिकम को अंत तक देखें, शावधानी के साथ देखें, ध्यान देखर करके देखें श्वाम मिथुन राशी पर चर्चा कर रहे हैं, मिथुन राशी बनता है मिर्ग सेरान चत्र के दो चरण से, मिर्ग सेरान चत्र का दो चरण जिसके श्वामी नचत्र के मंगल बनते हैं, आरादरान चत्र के चार चरण से जिसके श्वामी राहू बनते हैं, और उसके साथ परे हम बात करेंगे मिथुन राशी को लेकर के मिर्गिसरा नचत्र का जिनका नाम अक्षर स्टार्ट होता है का और की अगर का और की से आपका नाम अक्षर स्टार्ट होता है तो आप मिथुन राशी के पहले चरण के जातिका हैं जिनके नचत्र स्वामी मंगल हैं मंगल का परिवर्तन आपके लिए बहुत इंपोर्टन तो मंगल इस वार गोचर करेंगे शिंग राशी के अंतरगत आपका आत्म विश्वास बढ़ा रहेगा आपकी भाग दोड अत्यधिक होने वाली है प्रदेशिक यात्रा का संयोग बनेगा confidence level बढ़ा होने के कारण बड़ी से बड़ी problem से बाहर निकलेंगे और एक अच्छी सफलता जीवन के अंतरगत आप प्राप्त करने वाले हैं सो कुल मिला करके अगर मैं मितुन रासी के पहले चरण की बात करता हूं सो मुझे परिस्थती बड़ी अनकूल नजर आ रही है आनंदायक नजर आ रही है आपके लिए बहतर परिस्थतियां हैं अब हम बात किरते हैं आराध्रा नचत्र मेजन में जिनका नाम अक्षर श्टाठ होता है आपके नचत्र स्वामी जो है वो राहू बनते हैं और राहू में इस रासी के अंतरगत गोचर कर रहे हैं आपके लिए परिस्थितियां थोड़ी प्रत्कूल रहने वाली हैं आपको संघर्ष्मोन परिस्थती का सामना करना पड़ेगा किसी भी कारे को करने के लिए थोड़ी महनत अधिक करनी पड़ेगी बट उसके साथ ब्यापार में सफलता प्राप्त होगा नौकरी परिवर्तन का योग बन रहा है प्रेमी प्रेमी का से मुलाकात होगी ऐसे किसी से मुलाकात होगी जिन से बहुत दिन पहले आप पहले से आप मुलाकात करना चाहते थे ये परिस्थती मिथुन राशी के लिए रहने वाली है जिनका आरादना अच्छत्र के अंतरगत जन्म हुआ है अब क्योंकि पुनरबसुन अच्छत्र के तीन चरण यानि के को और हा ध्यान रखिएगा के को और हा ये तीन चरण भी इस्पेशली मिथुन राशी के अंतरगत आते हैं पुनरबसुन अच्छत्र के तीन चरण और इ इस महीने आपके लिए तो अपार खुशियों की प्राप्ति होने का संयोग इस महीने में दिख रहा है शेर मार्केट में जबरदस्त लाब होने वाला है आनंद आने वाला है दिये हुए पैशे आपको प्राप्त होने वाले है संतान से संबंधित खुशियां आपको प्राप प्राप्त हो रही है इतने दिन से कोशिश कर रहे थे रिजल्ट नहीं मिल रहा था वह रिजल्ट आपको इस महीने निश्चत रूप से प्राप्त होने वाला है और अगर मैं मित्धुन राशी को उठा करके देखूंगा क्योंकि राशी श्रामी भी स्वयम अपनी राशी में गोचर करेंगे और सूरे साथ में गोचर करेंगे डेफनेटली ये माह आपके लिए अच्छा दिख रहा है खड़ दो बार आठ तारीख को बुद्ध करक राशी के अंतरगत जाएंगे और उसके बाद गर देखा जाए चौविस तारीख को सिंग राशी के अंतरगत जाए रात को नौ बजे दो पहर को बारा बजे आपके साथ लाइव होता हूं आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं बात कर सकते हैं इस कारिक्टम में जुड़ने के लिए हिर्देश आपका बहुत धन्यवाद बहुत परसंद रहें इनी शुब कामना अक्रशा जैश्री राम